Hello and welcome to divine connection. कैसे हैं आप सब लोग? क्या आपका भाग्य पहले से ही लिखा जा चुका है? क्या आपकी जिंदगी predestined है? बहुत जगह आपने सुना हुआ है ना कि किस्मत हमारी हमारी जन्म से पहले ही लिखी जा चुकी है। पहले से ही सब कुछ तय होता है कि ज़िंदगी में हमें क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा। सब कुछ पहले से ही हमारी कुंडली में लिखा होता है, हमारी किस्मत में तय होता है, राइट? लेकिन अगर ऐसा होता है तो फिर ये फ्री विल क्या होता है? क्यों बोला जाता है कि कुदरत आपकी हर इच्छा को पूरा करती है, हर बात पे तथास्तु करती है? क्यों लॉ ऑफ अट्रैक्शन में हमको सिखाया जाता है कि ये अट्रैक्ट करो वो अट्रैक्ट करो? क्यों बोला जाता है कि you are the creator of your life, जैसी ज़िंदगी आप जीना चाहते हैं आप वैसी ज़िंदगी जी सकते हैं। ये सारी बातें कहीं ना कहीं आपके दिमाग में एक कॉन्फ्लिक्ट पैदा करती हैं और कभी ना कभी आपके दिमाग में ये क्वेश्चन ज़रूर आता होगा कि अगर सब कुछ predestined है तो फिर ये फ्री विल क्या है, फिर क्यों हमको बोला जाता है ये मैनिफेस्ट कर लो वो मैनिफेस्ट कर लो, अगर मेरे भाग्य में वो चीज़ है ही नहीं तो फिर मैं कैसे मैनिफेस्ट कर लूँ? अगर ये क्वेश्चन आपको कहीं ना कहीं परेशान करता है तो आज इस वीडियो में उसका सवाल, उस सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे। मुझसे ये सवाल ना कई बार पूछा भी गया है, कॉल्स पर भी मुझसे कुछ लोगों ने पूछा था कि दी कुंडली में बताया जाता है या एस्ट्रोलॉजर बताते हैं आपके भाग्य में तो ये लिखा है, आपकी शादी तो इससे ही होगी, एंड अगर ऐसा होता है तो फिर क्यों बोला जाता है ये मैनिफेस्ट कर लो, ऐसा पार्टनर मैनिफेस्ट कर लो। तो कमेंट में भी मुझ, मुझसे पूछा गया था और मैंने बहुत ही डिटेल में उनको उस, उसका जवाब दिया था। तो मुझे लगा कि मुझे इस पर एक वीडियो बनाना चाहिए क्योंकि बहुत सारे लोगों के दिमाग में क्वेश्चन आता है। मेरे भी दिमाग में क्वेश्चन बहुत बार आता था और बहुत ज़्यादा मैं ढूंढती रहती थी इस क्वेश्चन का जवाब। तो आखिरकार मुझे समझ आया कि आखिर ये चीज़ है क्या, एंड वही चीज़ मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगी ताकि आप, आपको भी ना एक सटीक इसका आंसर मिले कि ये फ्री विल वाली बातें क्यों बोली जाती है अगर सब कुछ predestined है तो। देखिए समझिए, predestined यानी आपकी destiny पहले से ही लिखी जा चुकी है। destiny कौन लिखता है? बोला जाता है कि भगवान आपकी तकदीर लिखते हैं। मैं बोलती हूँ भगवान का कोई रोल नहीं होता, ना वो आपकी तकदीर लिख सकते हैं ना वो आपकी तकदीर बिगाड़ सकते हैं। वो तो सिर्फ आपकी सहायता करते हैं, आपको हिम्मत देते हैं सिचुएशन से लड़ने की, आपको ताकत मिलती है जब आप भगवान की मदद मांगते हैं तो। लेकिन इसके अलावा जो कुछ भी आप भोगते हैं, जो कुछ भी आप आपकी जिंदगी में चल रहा है, वो आपकी, आपके कर्मों पर आधारित होता है, आपका कर्म फल होता है। जैसा कर्म हम करते हुए आए हैं। अब दिमाग में क्वेश्चन आता है कि मैंने तो कुछ किसी का बुरा किया नहीं, मुझे बुरे लोग क्यों मिलते हैं, मेरे साथ बुरा क्यों होता है, मेरा तो कोई कंट्रोल नहीं है, मैं किस घर में पैदा हुआ।
राइट? मेरे कैसे माँ बाप थे, मेरे भाई बहन कैसे हैं, और मैं, मेरी कौन सी कंट्री में मेरा जन्म हुआ, किस सिचुएशन में मैं पैदा हुआ, you know, तो ये सारी चीज़ें हमारे दिमाग में कई बार आती है, कौ, कौन कैसा रंग रूप मुझे मिला, तो ये कहीं ना कहीं आपके कर्मों का ही नतीजा होता है। बहुत से लोग इसको मानते हैं, बहुत से लोग इसको फेक करार देते हैं कि ये सब फालतू बातें हैं। मैं मानती हूँ इसलिए मैं बता रही हूँ, ठीक है, क्योंकि कोई इंसान आपके आपके भाग्य को लिख नहीं सकता, भगवान भी आपके भाग्य को लिख नहीं सकता। हमारे कर्म हमारा भाग्य बनाते हैं। अब बात आती है कि मैंने कुछ किया नहीं, फिर मेरे साथ क्यों बुरा हुआ, राइट? तो आप कौन हैं? आप एक सोल हैं। आप सोचते हैं कि मैं तो ये बॉडी हूं और बस मेरा इतना ही अस्तित्व है। नहीं, आप एक सोल हैं न, जो न जाने कितनी बॉडीज में रहकर आई है, न जाने कितने कर्म करके आई है, तो वो सारे कर्म संचित हो जाते हैं, उसको हम संचित कर्म कहते हैं। सारे कर्म इकट्ठे हो जाते हैं और कुदरत क्या करती है, जो भी हम कर्म करते हैं ना, उसका एक पार्सल बना के रख लेती है अपने पास। इसने ये खराब किया, इस इंसान का दिल दुखाया, इस इंसान के साथ ये किया, इसको गाली दी, या कुछ भी गलत कर्म किया। कर्म किससे करते हैं हम? विचारों से, वाणी से और हाथ पैरों से, ठीक है। तो जो भी हमने अगर बुरा सोचा भी किसी के बारे में, तो कुदरत तुरंत उसका पार्सल बना लेती है और टाइम टू टाइम वो पार्सल हम तक पहुंचाए जाते हैं। या तो किसी इंसान के थ्रू, कोई इंसान आएगा बेवजह हमको गाली देकर चला जाएगा, हम सोचेंगे हमने तो इसका कुछ बिगाड़ा नहीं, क्यों हमको गाली देकर चला गया? क्योंकि कुदरत ने एक पार्सल भेजा, आपने कुछ किया। कुदरत का वो तरीका है, वो उसका निराला तरीका है। कब वो पार्सल आपके पास आएगा, किसके थ्रू आएगा, आप भी नहीं तय कर सकते। आपका काम है सिर्फ कर्म करना, आप सिर्फ वही कर सकते हैं जो आपके कंट्रोल में है ना, सिर्फ आप वही कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें कि हम कहाँ जन्म ले रहे हैं, किस घर में जन्म ले रहे हैं, ये सारी चीज़ें हमारे कर्मों पर डिपेंड करती हैं जो हम पिछले जन्मों से करते आ रहे हैं। तो उस हिसाब से हमारी तकदीर तय हो गई कि भाई इसने ये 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 काम किए हैं, ये ये पार्सल इसको मिलेंगे टाइम टू टाइम, इतना इसका जीवन है, ठीक है। यानी कि आपके बर्थ से लेकर आपकी डेथ तक, बी टू डी, यहाँ तक आपका जीवन है। और इस जीवन में जो भी आप कर्म करते आ रहे हैं, चाहे आपने अभी तक जो किया, राइट, या पिछले जन्मों में जो किया, वो सारे संचित कर्म हो गए एंड कुदरत ने उनके पार्सल बना के रख लिए, टाइम टू टाइम वो आपके पास भेजेगी। एक साथ कभी नहीं भेजती कि एक साथ कुछ, एक साथ ही सब कुछ भेजते। कहते हैं ना, कभी अच्छा टाइम आता है, कभी बुरा टाइम आता है, तो वो टाइम टू टाइम वो कुदरत का अनोखा तरीका है, वो आपको भेजती है पार्सल। तो ये आपका एक पार्सल है कि आप कहाँ पैदा हुए, जिस पर हमारा कंट्रोल नहीं है, लेकिन हमारे कर्मों का वो नतीजा है, हम जानते हैं इस चीज़ को। अब तो ये हो गया कि predestined है, क्योंकि टाइम टू टाइम यानी हमारे बी टू डी यानी कि बर्थ से लेकर डेथ तक हमको वो पार्सल टाइम टू टाइम मिलते जाएँगे। वही हमारी बोला जाता है कि कुंडली में है, इस इस एज में ये होगा, इस एज में ये होगा, ये सारी चीज़ें बोल दी जाती हैं, राइट। तो कई बार होती भी हैं, कई बार नहीं भी होती हैं। अब जब होना ही है तो मेरे हाथ में क्या है फिर? ये फ्री विल क्या होती है? फ्री विल होती है B to D, birth to death, destiny decide. उसके बीच में अल्फाबेट आता है सी, यानी choice, your choice. This is called free will. आपकी फ्री विल, आपकी इच्छा, आपकी चॉइस है, और आपकी चॉइस अब आपकी आगे की destiny डिसाइड करेगी। यानी जो destiny आपने बना दी वो आपके पुराने कर्मों की, लेकिन आज से, अभी से जैसे आप चॉइस बनाते हैं और जैसे ही आप कर्म करना स्टार्ट करते हैं, वो डिसाइड करेंगे आपकी आगे की लाइफ, आपकी destiny, फ्यूचर destiny. इसलिए बोला जाता है कि आप अपनी लाइफ के रचयिता खुद हैं, आप अपनी लाइफ की किताब को खुद लिखते हैं, क्योंकि आपको नहीं समझती, आपने कर दिया, जैसे ही आपको समझ आई, ये ही तो फ्री विल है। कुदरत तभी तो तथास्तु बोलती है, आपकी इच्छा है, आपकी चॉइस है, जैसा जीवन आप चाहते हैं, कुदरत का काम है उस पर तथास्तु बोलना। अच्छा, अगर आपने अच्छा चाहा, अगर आपका फोकस पॉजिटिव चीज़ पे है, कुदरत तुरंत बोलेगी तथास्तु, पॉजिटिव चीज़ों को आप अट्रैक्ट करेंगे। अगर आपका फोकस नेगेटिव चीज़ों पर है, कुदरत बोलेगी तथास्तु, आप नेगेटिव चीज़ों को अट्रैक्ट करेंगे। चॉइस इज योर्स, आपकी चॉइस है। कुदरत हमेशा आपको दो रास्ते देती है। अब आप एक हेल्दी जीवन जीना चाहते हैं, हेल्दी लाइफ चाहते हैं, कुदरत ने आपको दो रास्ते दिए, एक तरफ बर्गर, पिज्ज़ा, पेटीज बढ़िया बढ़िया खाओ, एक तरफ फ्रूट्स खाओ, ग्रीन वेजिटेबल्स खाओ, सैलेड खाओ, ये सारी चीज़ें खाओ, हेल्दी हेल्दी फूड खाओ, राइट। चॉइस इज योर्स. जैसा आप चॉइस लेंगे, जो ये आपकी फ्री विल है, ये है आपकी फ्री विल कि आप चॉइस लेने के हकदार हैं, जैसी जिंदगी चाहते हैं, राइट। तो आपकी चॉइस है, मेरी चॉइस है, अगर मैं ये अनहेल्दी चीज़ें खाता हूँ तो सबको मालूम है क्या होने वाला है। अगर अगर मैं हेल्दी चीज़ें खाता हूँ तो ऑफकोर्स मैं फिट हो जाऊँगा। चॉइस इज योर्स. तो जैसा मैं चॉइस आज लूंगा उस हिसाब से मेरी destiny तय हो जाएगी कि मैं आगे फिट रहूंगा या अनफिट रहूंगा। आप किसी कार्मिक रिलेशनशिप में हैं, मेरे पास ये सवाल भी आया था कि हम कार्मिक रिलेशनशिप में क्यों आ जाते हैं, कर्मों के आधार पर आ जाते हैं भाई, क्योंकि एक तो आप नेगेटिव रहते हो, आप नेगेटिव हो, आपने कार्मिक को अट्रैक्ट कर लिया, क्योंकि कार्मिक तो आपकी लाइफ में आप किसी के साथ कभी करके आए थे कुछ उल्टा सीधा काम, यानी कि कर्म आपके फंसे हुए थे किसी के साथ, तो आज वो आ गया और आपने उसको अट्रैक्ट भी कर लिया क्योंकि आपकी वाइब्रेशन लो थी। अब यहाँ पर ये मैं मान लूँ कि मेरी तो destiny ही खराब है, मेरी तो destiny में ये इंसान था, तो यहाँ पर भी आपकी फ्री विल काम करती है, यहाँ पर भी आपकी चॉइस काम करती है, आपका एटीट्यूड आपकी चॉइस बनाता है। मेरी चॉइस है कि मैं इस रिश्ते में इस कार्मिक के साथ रहूं, रोती रहूं, कुड़ती रहूं, परेशान रहूं, अपनी ज़िंदगी ऐसी काट दूं, या मैं चॉइस लेती हूं कि मुझे इस रिश्ते में अब नहीं रहना, मुझे इस रिश्ते से बाहर निकलना है। चॉइस इज योर्स, जैसी आप चॉइस लोगे वैसी आपकी destiny बन जाएगी। तो ये सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं आगे आपकी कैसी destiny होगी, ये डिपेंड करती है आपकी आज की क्या चॉइस है। That is your, that is called free will. आपकी फ्री विल जो आपको यूनिवर्स ने दी है, और हम इंसानों को ही ये फ्री विल मिली है, जानवरों को नहीं मिली, क्योंकि हमारे पास ही बुद्धि है, हमारे पास ही सोचने समझने की ताकत है और कर्म करने की ताकत है। हाथ पैरों से कर्म कर सकते हैं हम, विचारों से कर्म कर सकते हैं हम। इसीलिए lawofattraction में जब बोला जाता है आपको पॉजिटिव रहो, सिर्फ अच्छा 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 सोचो, जितना अच्छा सोचोगे उतनी अच्छी चीज़ें आप अट्रैक्ट करोगे, क्योंकि जब आप अच्छा सोचोगे तो वही आपके बोली में आएगा, वही आपके कर्मों में आएगा, वही आपकी हैबिट बन जाएगा और वही आपकी पर्सनैलिटी बनेगा और वही आपकी फिर destiny बनेगा। तो आज जैसी आप चॉइस लेते हैं वो आपकी destiny डिसाइड करती है। predestined कुछ भी नहीं है। जो बोलते हैं ना predestined है, तो predestined तो वो हो गया, जो आपने बीज बोया था वो तो आज आप काट रहे हो और आगे भी आ, आगे चीजें आएंगी, कुछ खराब चीजें आएंगी, लेकिन चॉइस मेरी है कि मैं कैसे हैंडल करता हूँ। मुझे कोई इंसान गाली दे के गया, मेरे पास दो चॉइस है, या तो मैं उसको पलट कर गाली दे दूं तो अपना कर्मा फिर से उसके साथ उलझा लूं, या फिर मैं उसको बोलूं चलो जाने दो, मेरा कोई कर्मा होगा, गॉड ब्लेस यू, और वहीं पर मैं उसको कर्मा को ख़त्म कर दूं। चॉइस इज योर्स, जैसे आप चॉइस रखेंगे वैसी आपकी destiny बन जाएगी। तो यही आपको lawofattraction में सिखाया जाता है कि आज, आज और अभी से ये चॉइस लीजिए कि मैं हमेशा पॉजिटिव रहूँगा, खुश रहूँगा, अच्छे कर्म करूँगा और अपनी ज़िंदगी अपने हिसाब से जीऊँगा। और यहाँ पर भी आपकी चॉइस है, या तो आप इस वीडियो को समझते हुए मेरी बात से सहमत होंगे या फिर आप अपनी असहमति जताएंगे, आप बोलेंगे कि नहीं सब कुछ भाग्य होता है। तो चॉइस इज योर्स। तो जैसे हम अपनी चॉइस रखते हैं वैसे ही हम अपनी लाइफ बना लेते हैं। So thank you so much for watching my video. Bye.